राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। तो आज हमने बर्फानी बाबा की पूजा की है। सावन का दूसरा सोमवार है आज। तो ये देखिए, मैंने चौकी लगा लिया है, दीप धूप जला लिया है, एक प्लेट में स्वस्तिक बना के बेलपत्र रख लिया है। और ये देखिए, इस तरह से प्लेट और गिलास में मैंने बर्फ जमा लिया है। अब हम बाबा को विराजमान करेंगे। तो सबसे पहले हम जल से अभिषेक करेंगे, फिर दूध से करेंगे और उसके बाद हम शुद्ध जल से बाबा का अभिषेक करेंगे। चंदन का तिलक लगा देंगे, भस्म लगा देंगे। कुछ भी ना लगा रही थी लेकिन दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि बर्फ पिघल रही थी। इसके बाद हम बेलपत्र अर्पित कर देंगे, वस्त्र स्वरूप कलावा अर्पित कर देंगे और फूल अर्पित कर देंगे। अगर सोमवार को चमेली का फूल मिल जाए तो ज़रूर से अर्पित करें, नहीं तो जो भी फूल मिल जाए आप वो अर्पित करें। धतूरा के फूल अर्पित कर देंगे, अक्षत अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम भोग लगा देंगे। अब हम कपूर से आरती कर लेंगे। कपूर से आरती जरूर से करें, इससे बाबा प्रसन्न होते हैं। तो आप सावन मास में तरह तरह के शिवलिंग बना के पूजा जरूर से करें, जैसे पार्थिव शिवलिंग, बालू से शिवलिंग, बालू से भी शिवलिंग बनाए जाते हैं। और बर्फानी बाबा की पूजा तो आप इस तरह से अलग-अलग शिवलिंग बनाकर सावन मास में पूजा करें। बस मन में सच्ची श्रद्धा भाव होनी चाहिए। तो मैंने बहुत ही सरल विधि से बर्फानी बाबा की पूजा विधि बताई है। और पूजा के कुछ घंटे बाद जब ये बर्फ पिघल जाए, पानी बन जाए, तो इसे पौधों में डाल दे, इधर उधर ना फेंके। तुलसी के गमले में नहीं डाले, और कोई गमला हो तो उसमें डालें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।